24 अप्रैल 1973 सुप्रीम कोर्ट के एक जज के घर पर फोन की घंटी खनखनाती है। फोन जो ही उठता है, बताया जाता है देश की प्रधानमंत्री जस्टिस ए एन रे से बात करना चाहती हैं। जस्टिस रे फोन पर आते हैं और सामने से आवाज आती है, जस्टिस रे, क्या आप चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनना चाहते हैं? जस्टिस रे के कानों पर इस अपनी सुनी बातों पर भरोसा नहीं हो रहा होता है। वो Indiragandhi की आवाज तो पहचान लेते हैं, लेकिन Indiragandhi की ठसक उस दौर में ऐसी थी कि रे कुछ जवाब ही नहीं दे पाते हैं। जवाब ना देने पाने पर Indiragandhi अपने स्टाइल में बोलती हैं, आपको 120 मिनट का समय है, मतलब पूरे दो घंटे का समय। दो घंटे में विचार कर लीजिए, क्या आप भारत के मुख्य न्यायाधीश बनना चाहते हैं? यह सवाल ऐसा था, इसका जवाब सचमुच दो घंटे में मुश्किल लग रहा था, क्योंकि कानों पर भरोसा नहीं था जस्टिस रे को। वो चौथे नंबर के जज थे सुप्रीम कोर्ट में। परंपरा ऐसी नहीं थी कि चौथे नंबर के जज सीधे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बन जाए। परंपरा ये आज भी नहीं है, लेकिन हुआ। जी हाँ, नमस्कार, मैं हूं ManishThakur और आप सुन रहे हैं सुप्रीम कोर्ट से एक ऐसा किस्सा, एक ऐसी सच्ची कहानी जिसने एक प्रधानमंत्री के तानाशाह बनने की कहानी शुरू हुई। लेकिन ये कहानी उसके तानाशाह बनने से ज़्यादा महत्वपूर्ण एक जज के नैतिकता को लेकर के है। जस्टिस ए एन रे भारत के मुख्य न्यायाधीश बन गए 26 अप्रैल 1973 को। उन्होंने Indiragandhi के सवाल का जवाब लगभग 50 मिनट के अंदर दे दिया कि जी मैम, जी मैम, मैं भारत का मुख्य न्यायाधीश बनना चाहता हूं। जस्टिस रे जब भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के नाम की घोषणा हुई उनकी, तो सुप्रीम कोर्ट के बाकी के तीन जज बेचैन हो गए। दरअसल सुप्रीम कोर्ट के उस समय के मुख्य न्यायाधीश थे जस्टिस ए के सीकरी। सीकरी साहब अगले ही दिन रिटायर होने वाले थे, मतलब 26 अप्रैल 1973 को जस्टिस ए के सीकरी रिटायर होने वाले थे मुख्य न्यायाधीश के पद से। और उनके बाद जो नंबर जिनका था वो थे जस्टिस जयशंकर मणिलाल शेलत।
उसके बाद थे के एस हेगड़े, फिर थे S N Grover. Supreme court के इन तीनों वरिष्ठतम जजों को दरकिनार करते हुए Indiragandhi चौथे नंबर के सीनियरिटी में जज जस्टिस ए एन रे को सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त कर देती हैं। ये परंपरा के बिल्कुल खिलाफ था, क्योंकि हायरार्की में, सीनियरिटी में जो सुप्रीम कोर्ट में जज होता है वही सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश बनता है। किस्मत में ए एन रे के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनना नहीं था, क्योंकि उनके पहले के जो तीनों जज थे वो जब तक रिटायर होते उससे पहले ए एन राय को रिटायर हो जाना था। मतलब वो हायरार्की में तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के बाद चौथे नंबर पे थे, लेकिन जब justice A N Grover chief justice होते उसी समय में जस्टिस रे को रिटायर हो जाना था। मतलब उनके किस्मत में, उनके भाग्य में भारत का मुख्य न्यायाधीश बनना नहीं लिखा था, लेकिन Indiragandhi ने उनकी किस्मत बदल दी। उस दौर में Indiragandhi का खौफ था। Indiragandhi लगातार संविधान में संशोधन कर रही थी। उनकी एक तरफ लोकप्रियता भी चरम पर थी, दूसरी तरफ उनके खिलाफ भी बड़ी संख्या में लोग थे। जस्टिस ए एन राय जब चीफ जस्टिस उन्हें नियुक्त कर दिया गया तो बाकी के तीन जजों ने, जो जिन्हें रौंद कर Indiragandhi ने चौथे सीनियर जज को चीफ जस्टिस जस्टिस रे को बनाया था, उन तीनों जजों ने इस्तीफा दे दिया। उन्हें अपना अपमान महसूस हुआ। जस्टिस ए एन रे से रिटायरमेंट के बाद लोगों ने पूछा कि आपने ऐसा क्यों किया, तो जस्टिस रे ने जवाब दिया, यदि मैं चीफ जस्टिस नहीं बनता तो कोई और बन जाता। यह बात सुप्रीम कोर्ट के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ और सुप्रीम कोर्ट के ही पूर्व मुख्य न्यायाधीश रहे डी वाई चंद्रचूड़ के पिता why we Chandrachud के पौत्र, मतलब अभिनव चंद्रचूड़, जो पेशे से वकील हैं, अभिनव चंद्रचूड़ ने एक किताब लिखी सुप्रीम विस्पर्स, और सुप्रीम विस्पर्स में अभिनव चतुर्वेदी ने डॉक्टर रे के उस कहानी को जो लिखा वो भारतीय समाज की ही सच्ची कहानी है, जिसमें भ्रष्ट लोग अक्सर ये कहते हैं, भ्रष्ट अधिकारी अक्सर ये कहते हैं कि यदि मैं रिश्वत नहीं लेता तो ये काम दूसरा कोई अधिकारी करता और रिश्वत की ये रकम तो वो लेता ही। भारतीय परंपरा में, भारतीय ढांचे में, या यूं कहें दुनिया में भ्रष्टाचार करने के लिए भ्रष्ट लोग अक्सर इस तरह के तर्क गढ़ते हैं कि यदि मैं नहीं लेता तो कोई और लेता, तो फिर मैं ही क्यों नहीं लूं।
जस्टिस रे ने दरअसल यही बानगी दी थी, यही कहानी दी थी। कहते हैं कि Indiragandhi ने जस्टिस रे को इसीलिए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाया था क्योंकि 24 अप्रैल दो हज़ार उन्नीस सौ तिहत्तर को सुप्रीम कोर्ट के इतिहास में एक ऐसा फैसला आया जो न भूतो न भविष्यति थी, केशवानंद भारती केस। हमने केशवानंद भारती केस पर आपको एक अनोखी कहानी सुनाई थी कि कैसे केशवानंद भारती मामले में जो वकील थे पालकीवाला, Indiragandhi से उनकी नफरत ने कैसे इतना बड़ा फैसला दिलवाया। पालकीवाला एक बेहतरीन वकील थे और पालकीवाला के ही शानदार जिरह के कारण केशवानंद भारती केस में हिस्टोरिकल फैसला तेरह जजों के बेंच ने की थी। ये कहानी आप प्लेलिस्ट में ManishThakur Show में देख सकते हैं। लेकिन अभी बात जस्टिस ए एन रे की हो रही है। आखिर Indiragandhi ने ऐसा फैसला कैसे किया? सुप्रीम कोर्ट के चौथे नंबर के जज को चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बना दिया। दरअसल इसके पीछे की एक कहानी है। इसके पीछे की कहानी यह है कि तेरह जजों की एक बेंच बनी केशवानंद भारती केस में। केशवानंद भारती केस एक हिस्टोरिकल फैसला जिसमें तेरह जजों के बेंच ने यह फैसला दिया कि भारत के संविधान के मूल ढांचे में संसद कोई फेरबदल नहीं कर सकती। संसद संविधान में संशोधन तो कर सकती है, लेकिन मूल ढांचे में बदलाव नहीं कर सकती। Indiragandhi सुप्रीम कोर्ट के इसी फैसले से नाराज थी, क्योंकि इंदिरा लगातार संविधान में संशोधन करके कई ऐतिहासिक फैसले ले रही थी। बैंकों का राष्ट्रीयकरण समेत कई तरह के फैसले Indiragandhi लेती रहीं। और अब सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद Indiragandhi संविधान के मौलिक ढांचे में परिवर्तन नहीं कर सकती थी। इसी बात से इंदिरा नाराज थी कि जिन तेरह जजों के बेंच ने फैसला किया उसकी कहानी भी इंटरेस्टिंग है। दरअसल केशवानंद भारती केस में भले ही डफली बजाई जाए, लेकिन इस केस में भी सात जजों ने जो फैसला दिया उसके खिलाफ छह जजों की मान्यता थी। दरअसल छह जज ये मानते थे कि संसद के पास सुप्रीम पावर होना चाहिए। संप्रभुता संपन्न राष्ट्र का मतलब है कि संसद ही सुप्रीम है और संप्रभुता उसी के पास होनी चाहिए। उसकी समीक्षा मतलब संसद के आदेश की समीक्षा कोई नहीं कर सकता। सुप्रीम कोर्ट ने वही अधिकार संसद से छीन लिया। इंदिरा इससे नाराज थी, उन्हें लग रहा था संसद मतलब मैं, और इसी के बदला लेने के लिए वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से तो बदला नहीं ले सकती। जस्टिस सीकरी अगले दिन रिटायर हो रहे थे, लेकिन जो बाकी के तीन सीनियर जज थे उन तीन सीनियर जज के साथ सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस मतलब चार जज जिनने केशवानंद भारती केस में फैसला सुप्रीम कोर्ट संसद के खिलाफ दिया था, उन चारों जजों की से सुप्रीम कोर्ट को मुक्त करा दिया। एक फैसले से ही इन तीन जज सुप्रीम संसद इंदिरा के शिकार हो गए। वो चीफ, वो रह चाहते यदि तो जूनियर जज बनकर के रह सकते थे, लेकिन उनके स्वाभिमान को ठेस पहुंचा और उन तीनों ने इस्तीफा दे दिया। इंदिरा दरअसल यही तो चाहती थी। एक साथ Indiragandhi ने अपने विरोधी चार जजों की बलि ले ली, या यूं कहे उन लोगों ने खुद ही सुसाइड कर लिया। लेकिन उन्हें लगा कि नैतिक रूप से वो सही थे, एन रॉय गलत। एन रॉय ने जो बात कही वो इसी बात को लेकर के अभिनव चंद्रचूड़, जो वर्तमान चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के पुत्र हैं, जिनके दादा भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, रह चुके हुए हैं और सबसे लंबे समय तक, उन्होंने ये कहानी सुनाई। सवाल ये है कि क्या सचमुच एन रॉय अनैतिक थे? दरअसल सुप्रीम कोर्ट में जजों की नियुक्ति की परंपरा ही कुछ ऐसी है कि जजों को कई बार लगता है कि वो गलत फैसला लें, सही फैसला लें, नैतिक क्या अनैतिक क्या। इसी क्रम में जनवरी 2018 में सुप्रीम कोर्ट के इतिहास में एक ऐतिहासिक घटना फिर घटी, जब चार जजों ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस अपने ही बॉस के खिलाफ कर दिया, अपने ही चीफ जस्टिस के खिलाफ कर दिया। इन चार जजों ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस किया वो जस्टिस दीपक मिश्रा तब के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के खिलाफ था। चार जजों की पीसी हुई और उस पीसी में की अगुवाई दीपक मिश्रा के खिलाफ नंबर टू जज जस्टिस चेलामेश्वर कर रहे थे, नंबर तीन जज मदन वी लोकूर कर रहे थे, नंबर चार जज कुरियन जोसेफ कर रहे थे, नंबर पांच जज रंजन गोगोई कर रहे थे। रंजन गोगोई को ही सिर्फ इसमें से चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनना था, जो बाद में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बन भी गए। सवाल यह था कि इन चार जजों ने अपने ही मुख्य न्यायाधीश के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों किया? यह बात जब तब के नंबर टू के जज जस्टिस चेलामेश्वर से किया गया तो उन्होंने कहा, अगले 20 साल को यह न कहे कि हमने अपनी आत्मा बेच दी। दरअसल जस्टिस चेलामेश्वर के बारे में कहा जाता था कि वो सीनियर जज थे, वो जस्टिस दीपक मिश्रा से सीनियर थे, लेकिन एक साजिश के तहत जब सुप्रीम कोर्ट लाया गया, दोनों को एक ही दिन लाया गया, लेकिन तब के चीफ जस्टिस जस्टिस बालाकृष्णन ने जस्टिस दीपक मिश्रा को शपथ पहले दिला दी और वो सुप्रीम बन गए, इसीलिए वो चीफ जस्टिस बने और जस्टिस चेलामेश्वर चीफ जस्टिस नहीं बन पाए। यही पीड़ा चेलामेश्वर के अंदर थी और इसे ही कुछ लोगों ने भुनाया और फिर तब के chief justice of India Deepak Mishra के खिलाफ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ, उनके खिलाफ महाभियोग की मांग। दरअसल दीपक मिश्रा राम जन्मभूमि मामले पर सुनवाई करना चाह रहे थे और वो जिन पांच जजों को अपने साथ रखना चाह रहे थे उसमें से इन पांचों में से कोई भी नहीं था इन चारों में से कोई भी नहीं था, यही इनकी पीड़ा थी, इसीलिए वो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ। तो फिर सवाल उठता है कि नैतिक कौन था? क्या जस्टिस चेलामेश्वर का प्रेस कॉन्फ्रेंस गलत था, या फिर गलत ये कि जस्टिस दीपक मिश्रा को पहले शपथ क्यों दिलाया गया कि जस्टिस चेलामेश्वर चीफ जस्टिस ना बन पाए? दरअसल सुप्रीम कोर्ट में जजों की नियुक्ति की यह परम प्रणाली ही कई बार सवालों के घेरे में होता है। तो फिर सवाल उठता है कि क्या Indiragandhi ने इतना अनैतिक किया, उस पर सुप्रीम कोर्ट के जजों ने बाद में क्यों नहीं महाभियोग जस्टिस ए एन राय के खिलाफ किया, जिन्हें अनैतिक तरीके से सुप्रीम कोर्ट के जजों ने स्वीकार कर लिया। ये कहानी ए एन राय की कहानी भारतीय समाज या दुनिया के उन समाजों की कहानी है जिसमें हर कोई ये मानता है कि यदि भ्रष्ट वो नहीं होगा तो कोई और होगा, इसीलिए भ्रष्ट उसे हो जाना चाहिए। जस्टिस ए एन राय भारत के इतिहास में मुख्य न्यायाधीश की लिस्ट में तो उनका नाम है, लेकिन हमेशा ये कहा जाता है कि Indiragandhi के रहमो करम पर। रहम इस कदर था कि जो ही justice A N Roy chief justice बने, उन्होंने फिर से तेरह जजों की एक संविधान पीठ बना दी और उस तेरह जजों की पीठ से यह कहा गया कि जस्टिस ये सुप्रीम कोर्ट केशवानंद भारती केस को पलट दे। Indiragandhi का दबाव इस कदर था केशवानंद भारती का केस पलटने का। एन राय ने अपने बॉस एक तरह से Indiragandhi की बात मानते हुए पीठ तो बनाई, लेकिन बाकी के बारह जजों ने उसमें बैठने से मना कर दिया। इसीलिए केशवानंद भारती केस को पलटा नहीं जा सका। सुप्रीम कोर्ट के इतिहास में पहला और आखिरी वो केस है जिसमें तेरह जजों ने यह फैसला दिलाया। ये कहानी एक जूनियर जज के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बन जाने की है। ये कहानी भारत में पहली और आखिरी है जिसमें सुप्रीम कोर्ट पर सरकार की मनमानी चली। लेकिन महत्वपूर्ण यह कि वर्तमान चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के बेटे ने इस कहानी की याद अपनी पुस्तक के माध्यम से क्यों दिलाई है, जब अक्सर चर्चा होती है कि क्या जस्टिस चंद्रचूड़ कार्यपालिका से सीधा टकराते हैं, बार-बार संसद के आदेश को पलट देते हैं, तो क्या प्रधानमंत्री narendra modi कहीं Indiragandhi की तरह ना हो जाएं। उन्नीस सौ तिहत्तर की याद दिलाती ये कहानी भारतीय संसद और भारतीय न्यायपालिका के बीच के टकराहट की भी कहानी है, एक अपमानजनक कहानी भी है। वो याद दिलाता है कि ऐसी स्थिति कतई नहीं होनी चाहिए कि भारत का संसद और भारत का न्यायपालिका टकराए और कोई अपने आप को सुपर बॉस मान ले। ये कहानी कैसी लगी? ये सच्ची कहानी भारतीय न्यायपालिका और लोकतंत्र की कहानी।
दोबारा ये कभी हुआ नहीं, इसीलिए भारत का लोकतंत्र आज भी मजबूत है। बहुत बहुत धन्यवाद।